नास्कास तो कैसे हैं आप लोग उमीद करूँगा सभी लोग अच्छी होंगे तो इस वीडियो बात करेंगे हम लोग आप पर प्रो कबड़ी के मैं संबर 53 के बारे में जो क्यों होगा आज की दिन का पहला मुकाबला यह मुकाबला यहां पर जैपूर पिंग पैंथर वर्स यहां पर इसली गिवें पार्टिसिएट करके यहां पर विनर बन पाऊ गए ठीक है इसके अपसे लोग यहां पर बात करेंगे तो आप सभी लोग उसे रिक्वेस्ट एक वीडियो का पी ज़रूर से वाच करना वीडियो आपको पसंद आएगा तो लास्ट में आप लिए रिक्याद करेंगे तो आपको बता है इस बार की जो टेबुल टॉपर हे यहां पर बन चुकी जैनुन अपर आप लोग लिक्रियो चार मुकाबले विन के लिए और चार मुकाबले इस टीम ने हाय रहा है ठीक है लेकिन लास्ट के मैं आप लोगो ने देखा किनों ने दब पर ऐसा नहीं कि यहां पर पत्ना पारेस इस मुकाबले को वन-साइड विन करेगी यहां पर देखो कि जैपूर के पास अच्छे खासे रेडर भी है और अच्छे खासे डिफेंडर भी है तो यहां पर जैपूर भी इस मैच को विन कर सकती यह चीज आप लोग ध्यान देना वख्यान पास बदेनास बर्सित आपकर उन हो हिane वारेस। इस में और यहां पर आप लोग देखो बड़ेसं के जैसे आज का लेगाए सकती यहां पर प्रिम एंट्रि ले सकत हो ठीके और इंट्या फिन अपर कforwardटी कि आपको कोई भी credit का दिक्कत यहाँ पे नहीं आने हाек स्थिप्लियर को मिवाला की सबसे अग्वे dealt छाप एक रिशिपिलियो ऊज़ुब को द बने वा लोगा जिसके बाते हो एक रते आपको में historical सबसे लेसे आपको अलोबर मार्केट में देखने को मिल जाएगे तो इससे आप लोग समझ सकतो कितनी ज्यादा इंपोर्टन के लिए का बड़ी के लिए होने वाले ठीक है आप लोग डाउनलोड को लेना इस वीडियो में फिस्ट कमेंट जो रहेगा उसमें आपको इस एपलिकेशन का लिंक मिल जाएगा ठीक है वहां से डाउनलोड करने पर क्या फाइदा है कि आपको 100% cash bonus मिलेगा और आपको 100% गीवे यहां पर देखोगे फिस्ट पर आपको cash bonus मिलेगा यानि कि दो advantage तो यह होगे तीसरा advantage का रहे था यहां पर सेप्रेट गीवे रहता तो उसमें भी आप लोग यहां पर इजली पार्टिसिपेट कर पाओगे तो वीडियो के निचे आपको फिस्ट कमेंड म कि दरब से इनका starting seven कि इस तरीके साब को यहां पर देखने को मिलेगा तो friends पहला नाम जैपूर पिंग फैंथर की दरब से यहां पर दीपक निवास हुद्डा का आपको दिखने को मिलेगा जो की team के captain भी है और left से raid भी करते है लास्के में इस बंदे ने थोड़ा सा अपन पर फोकस करें ठीक है एक भी टैकल कोईंट इनका नहीं है पिछली सीजन तक आप लोग देखते थे कि दीपक निवासुद्डा एज प्योर ओलाउंडर के तौर पर खेल लेकिन इस बार देखर हो एज प्योर रेडर के तौर पर कहल है और रेडिंग में बहुत कम जा रहे लेपटे से रेड करेंगे ध्यान देना ग्रेंडी के उपर ट्राइ कर सकते है स्मॉल लिंग में अगर इग्नॉर करोगे तो उतना ज्यादा मेरे साब सापको फरक नहीं पढ़ना चाहिए ठीक है बाकी देखोगे यह पर अर्जुन देखवाल जो की राइट से रेड जैसे कि आप लोगोने नवीन कुमार को देखा था नवीन को देखा था जब पीछले सीजन आया था तो किस तरीका से प्रफॉर्म कराता हर मैज बसूपर 10 इस तरीके से अरजुन देखवाल ने इस बार देखो के ताथ मैज हों पावरफुल रेडर होने वाला टीम के टाप यहां करें ताभ जा करिका गार्ट अर्ज नवीन को यहां पर आफ यहां ड़िए एंग यह रेट पर भी टेौने में पर ग्रैडिट को एप यह अपने के लिए लेते आप अधर वाई आपको लेने बात करेंगे इस टीम के डिफेंस की तो लाज के मुझे काफी कमाल का इनका डिफेंस चलाता दबंग दिली के सामने तो अच्छा खासा फॉम इस बंदेगा भी यहां पर इस सीजन में रहा है ठीक है फिर यहां पर लैप्टिक और से आपको संदीब कुमार धूल मिल जाएंगे इसके कोई कमी नहीं है लास्ट के में तीन टेकल पॉइंस बेकार गया था लेकिन पहले मैं जो अगयन देखें य तो पतानी टेम यहां पर क्यो खिला इस बंदे को राइट कवर वैसे देखा था तो तो थोड़ा सा वी ए फिर यहां पर फ्रैट कवर पर आपको विसाल भी लेंगे विसाल ने लास्ट किम ने रहा लिया है लिकि उससे पहले देखो कर विसाल का फॉर्म है थोड़ा सा लास्केमिजाब रेट वेंट ने पहले आठ एक टैकल देखो कि एवरेज प्रफोर्मेंस बंदे का रहा है यही लगबग देखो कि अवर्वर बंदे का अभी तक भी तक भी एक सूपर टैन्न नहीं हो पाया लेकिन देख रहो कि हरेक में फ्रेंट से कुछ नकुछ प्रफोर्मेंस अच्छा नहीं था इन रेट पोंट लेकिन उससे बहले एक टैकल पॉंट उससे पहले लिए देख़्ियों 5 रेट वें एक टैकल पॉंट तो आपको लगबग टैकल पॉंट तो हर मैस में मेरे साब सिभी बंदा लाही रहा स्टाइं अगर आपलोंग देख पिर इस टीम के फ्रेंट यह पर सेकंड मैं रेडर की बात करेंगे सचिन दनवर की जो कि राइट करेंगे फ्रेंट से लास्के बाइट वेंट से पहले चैह उसे पहले दस और इस टार्टिंग में बंदा क्या है कि सब्स्ट्ट्यूर मलब डिफेंस भी यहां पर योगदान अभी तक सिर्फ एक ही बार इस बंदे ने किया ठीक है अब हम लोग यहां पर बात करेंगे इस टीम के डिफेंस की तो फ्रेंट से दो प्लियर तो इनके काफी साथ स्ट्रॉंग बजह यहां पर लगता है पहला नामा यह पर सी साजिन ठीक है थोड़ा सा लास्के में एक ट से खेलेंगे सी साधिन लेप्ट गवर्वे खेलेंगा ठीक है तो लेप्ट साइड मुझे काफी स्ट्रॉंग लग रा स्टीम का यहां पर मोहमध रजा की बात करूंगा तो लास्के में आप लोग देखा चार टेकल एक सूपर टेकल उससे पहले दो तीन उससे पहले पहले दो सूपर टेकल उससे पहले दो टेकल प्वेंट तो अपलोग समझ सकतो लास्के में हाइप कंपलेट किया और एक पहले भी अपना है अपको अप्लेट कर चुका बंदा तो मैं काफी कमाल गा यह देखो गड़े से तगड़े यहां पर बात की इस्ट्रीम के कवर की तो सब्सक्राइब करें तो सुनील का प्रफोंच अगर लोग यहां पर देखोगे तो स्टार्टिंग में तो अच्छा लगा लेकिन अभी देखरो लास्ट के तीन-चार मैंज से बंदा का प्रफोंच कुछ खास निया यानि कि राइट से थोड़ा सा मुझे कही ना कहीं इस तो अच्छा कासा राया है एक अपना हाइफ भी कंप्लीट कर चुगा लास्ट के मैं इससे पहले भी देखोगे फॉर्म ठीक ठाक यहां पर राहार मैंज बदो तीन यहां पर टैकल प्रफोंच लेकिया रहा है निरजकुमार तो यह था अबरॉल तो दोनों टीमों का यहा अब हम लोग क्या करेंगे फ्रेंट्स यहां पर हम लोग प्लियर बैटल को देखेंगे सबसे पहले मैं यहां पर प्लियर बैटल को देखोंगा अर्जुन देशवाल और नवीन की दुनों को दुनों राइट से रेट करेंगे तो इनके सामने सामने वाली टीम का यानि कि पत्ना कर लेप्ट साइड आएगा तो फेंच यहाँ थोड़ा सा इनको दिक्कत आने वाली क्योंकि पत्ना कर लेप्ट साइड काफी स्ट्रंग मुझे लग रहा यहाँ पर मोहमाद चिना आए देख सकतो आप लोग यहाँ पर मुहमाद रेजा देंगे यहाँ पर सी साजेन फिर यहां पर देखो को राइट कवर से कौन आएगा? नीरज कुमार आएगा, ठीक है? और यहां पर सुनील को तो छोड़ो, सुनील को नहीं लेते हैं. लेकिन इन तीनों को आप लोग देखें, इन तीनों के सामने फ्रेंट्स यहां पर अर्जुन कुमार और यहां पर नवीन कुमार को पॉइंट लाना बहुत ज़्यादा मुस्किल रहेगा, ठीक है? अब क्या करना पड़ेगा, अर्जुन को मैं आपको दिखाता हूँ, ठीक है? यहां पर रहेगा मुहमद रेजा, यहां पर रहेगा सी साजिन, और इधर से रहेगा राइट कवर पे नीरज कुमार, ठीक है? तो यहां से अगर यह रेट करेगा, देखो, क्या केता है? आप लोग के लिए थोड़ा इंपोर्टन हो जाएगा, क्योंकि में अर्जुन देश वाल क्या सोचेगा, कि वो मुहमद रेजा से बचेगा, तो इधर नीरज जाके उसे पकल लेगा, यह चीज ध्यान देना, तो नीरज थोड़ा सा इंपोर्टन आप लोग आज होने वाल तो दीपाक निवास हुड़ा यहाँ पर एजली लेके आ सकता है, यहाँ पर सुनील के सामने थे, और नीरज थोड़ा सा मेरे साबसे, अगर राइट कवर पे रहे के तो नीरज को भी यह टच करके आ सकते है, क्योंकि नीरज डैपिनेटली क्या करता जल सबस्यादा, डबल सामने वाली टीम का, यानि कि जैपूर का लेफ्ट साइड आएगा, तो जैपूर का लेफ्ट कॉर्नर पे संदीप कुमार धुल, तो इसको इस बार मुझे लगता है कि कापी अच्छे टैकल मिलने वाले, क्योंकि दो जो मेन डेडर है इस टीम के सामपटना के, वो राइट संदीप कुमार धुल के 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 स और फ्रेंट्स, आप लोग देखरों, स्टार्टिंग सही अच्छा प्रफॉमेंस कर रहा है, तो परसंद कुमार राही के लिए थुड़े दिक्कत आने वाले, सॉल के सामने से पॉइंट निकाला, अगर राइट से लैप्ट को यहाँ पे रेड करेंगे, फिर भी आप लोग आप सभी लोगों से कहूंगा, कि हमारी जो फाइनल टीम रहेगी, फाइनल अपडेट रहेगो, आपको टेलिग्राम के ऊपर मिलेगा, टेलिग्राम कल लिंक का आपको मिल जाएगा, वीडियो को नीच फस्ट कमें पिन कियो, या फिर आप लोग तेलिग्राम पर जाके सर् पर टॉच है ग्रेंड टीम है, और एक स्मॉल लिकी जो अच्छी टीम रहती है, जो हम बैस्ट बैठ बनाने की कोजिस करते हूं, आपको यहाँ पर मिलती है, टीके तो अभी के लिए फ्रेंट जो टीम बन गयाई उसे हम लोग यहाँ पर देख लेते हैं, तो फ्रेंट पर आपको टेलिग्राम के उपर मिलेगी अगर आपको फ्रेंट ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक आप जुरूर से कर देना पहली बार चैनल पाईओ चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकन को आल पे सेक्ट करेंडा मैं मिलूंगा आप लोगों को सब्सक होगो